Hello everyone, नमस्ते, welcome back to classes by Babita Gupta, Hawks Educational Institute. स्वागत है आप सभी का आज की इस क्लास में। और जो बच्चे नए हैं चैनल पर, वो चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें, दूसरों के साथ नॉलेज को ज़रूर बांटें। तो देखिए, जितने भी बच्चे एजुकेशन से जुड़े हुए हैं, जो DLED कर रहे हैं, BEd, MEd कर रहे हैं, या टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, या टीचर बनने की तैयारी कर रहे हैं, CTET की तैयारी कर रहे हैं, तो सभी के लिए जो है मेरी कोशिश रहती है कि आप लोगों के लिए जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, आप लोगों के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर्स हैं, वो मैं लेकर आऊँ। और वो इसलिए होते हैं ताकि आप लोगों के एग्जाम में आप लोगों को हेल्प मिल सके। बाकी देखिए, सभी बच्चों से मैं यही कहती हूँ कि आपने अगर कोर्स में एडमिशन लिया है तो डीपली नॉलेज लें, हर एक चीज़ को अच्छे से पढ़ें। सिर्फ आप पास होने के लिए ना पढ़ें कि सिर्फ पास हो जाए, तो उस पास होने का आपको कोई बेनिफिट नहीं है। तो नॉलेज बहुत ज़रूरी है जिसको आप आगे यूज़ कर सकते हैं जब आप टीचर बनते हैं, आप प्रोफेसर बनते हैं। तो देखिए, ये जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स हैं, ये आप लोगों की प्रैक्टिस के लिए होते हैं ताकि आप इनके से प्रैक्टिस कर सकें, आपको एक पैटर्न पता चल सके कि एग्जाम का पैटर्न आप लोगों का क्या रहता है। तो MEd वाले बच्चों के लिए मैं अलग जो है टाइमिंग है जिस पर मैं उनके लिए जो वीडियोज़ हैं अपलोड करती हूँ, ये BEd वाले बच्चों के लिए है। तो कोशिश रहती है कि सभी के लिए मैं कुछ ना कुछ अपलोड करती रहूँ। और जो बच्चे टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, जैसे CTET, STET या UP TET की तैयारी कर रहे हैं, JTET की तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए लाइव सेशन मैंने कंडक्ट किए हुए हैं। तो जो आप लोगों के लाइव सेशन है उसका टाइमिंग आप लोगों का 10-5 का रहता है। तो वो और फ्री ऑफ कॉस्ट है, आप लोग उसको अटेंड कर सकते हैं लाइव सेशन को। तो देखिए, आज के इसमें जो वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं वो है Contemporary India and Education का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है 2023, पेपर 2 है ये आप लोगों का, क्योंकि b.ed 1st year में जो मेन आप लोगों के होते हैं, फर्स्ट आप लोगों का चाइल्डहुड एंड ग्रोइंग अप होता है, फिर contemporary India and education, learning and teaching. तो इसी में आप लोगों का ये पेपर 2 है। इसके अलावा और भी मैंने क्वेश्चन पेपर्स डिस्कस किए हैं, आप लोगों के साथ में शेयर किए हैं, तो वो सब आप लोगों को प्लेलिस्ट पे मिल जाएगा। प्लेलिस्ट बनी हुई है सभी बच्चों के लिए। तो b.ed classes की प्लेलिस्ट है, क्वेश्चन पेपर के नाम से एक प्लेलिस्ट है जिस पे आपको सारे क्वेश्चन पेपर्स अवेलेबल हैं, चाहे वो MEd के हैं, चाहे वो BEd के हैं, चाहे वो DLED के हैं, तो उनको आप लोग देख लीजिएगा। तो देखिए, ये आप लोगों का टोटल 100 मार्क्स का होता है, जिसमें 80 मार्क्स की थ्योरी होती है और ये 3 घंटे का आप लोगों का पेपर होता है। टोटल 5 क्वेश्चंस करने होते हैं। MDU का क्वेश्चन पेपर है आप लोगों का, और MDU CRSU ये जो हरियाणा यूनिवर्सिटी इनका सेम ही पैटर्न होता है ऑलमोस्ट। तो इसमें आप लोगों का जो क्वेश्चन नंबर 1 है वो कंपलसरी है, जिसमें 4 शॉर्ट नोट्स दिए गए होते हैं, उसमें कोई चॉइस नहीं होती है। तो इसमें आपको देखिए फर्स्ट दिया गया है इंपॉर्टेंस ऑफ गर्ल्स एजुकेशन, लड़कियों की शिक्षा का महत्व। सेकंड है इसमें main recommendations of Wood dispatch 1854, तो वुड डिस्पैच 1854 की मुख्य सिफारिशें। और ये देखिए मैंने आप लोगों के सामने डिस्कस किया हुआ है, आप इस टॉपिक को वैसे ही सर्च करके पढ़ सकते हैं। Wood dispatch 1854 by Babita Gupta ma'am, आप सर्च करेंगे आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट है इसमें कॉन्सेप्ट ऑफ लिबरलाइजेशन, उदारीकरण की अवधारणा। इसके बाद आ जाता है आपका source of imparting distance education, दूरस्थ शिक्षा प्रदान करने के स्रोत। इसके बाद यूनिट 1 आ जाती है आप लोगों की। यूनिट 1 है what is the role of education in empowerment of weaker section of society, Elucidate existing schemes for the education of weaker section of society. तो समाज के कमज़ोर वर्गों के सशक्तिकरण में शिक्षा की क्या भूमिका है, समाज के कमज़ोर वर्ग की शिक्षा के लिए मौजूदा योजनाओं की व्याख्या करें। नेक्स्ट इसके अंदर क्वेश्चन है explain the fundamental duties of Indian constitution, what is their importance. तो भारतीय संविधान के मौलिक कर्तव्यों की व्याख्या कीजिए, उनका महत्व क्या है। इसके बाद यूनिट 2 आ जाती है आप लोगों की। तो ये देखिए आपको टोटल 4 यूनिट्स है, हर यूनिट में 2-2 क्वेश्चन दिए गए होते हैं। एग्जाम में आपको एक ही क्वेश्चन करना होता है, बट आप एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो सारे क्वेश्चन अच्छे से प्रिपेयर करने हैं आप लोगों को। तो यूनिट 2 में आपको फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है describe salient feature of national policy of education 1986। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 की मुख्य विशेषताएं बताइए। इसके बाद आप लोगों का आ जाता है क्वेश्चन नंबर 5, और ये आपका 2 पार्ट्स में है जिसमें 8-8 मार्क्स के 2 शॉर्ट नोट दिए गए हैं आपको। तो इसमें है recommendations of secondary education commission regarding aims of education. तो शिक्षा के उद्देश्यों के संबंध में माध्यमिक शिक्षा आयोग की सिफारिशें। नेक्स्ट है इसमें main features of Macaulay minute, तो मैकॉले के कार्यवत की मुख्य विशेषताएं। इसके बाद यूनिट 3 आ जाता है। यूनिट 3 में आप लोगों का explain the concept of universalisation of elementary education, discuss the problems of universalisation of elementary education in brief. तो सार्वभौमिक शिक्षा की अवधारणा की व्याख्या करें, प्राथमिक शिक्षा के सार्वभौमिकरण की समस्याओं पर संक्षेप में चर्चा करें। नेक्स्ट है इसके अंदर what do you mean by modernisation, discuss its advantages and disadvantages in the field of education. तो आधुनिकीकरण से आपका क्या अभिप्राय है, शिक्षा के क्षेत्र में इसके लाभ और हानि पर चर्चा कीजिए। इसके बाद यूनिट 4 आ जाती है। यूनिट 4 के अंदर आप लोगों को देखिए जो 8 क्वेश्चन है उसके अंदर 2 पार्ट्स दिए गए हैं शॉर्ट नोट्स। तो इसमें फर्स्ट शॉर्ट नोट आपको दिया गया है characteristics of modern education system, आधुनिक शिक्षा प्रणाली की विशेषताएं। नेक्स्ट है इसके अंदर impact of new economic reforms on education, शिक्षा पर नए आर्थिक सुधारों का प्रभाव। इसके बाद आपका आ जाता है what is culture, describe the relation between culture and education. तो संस्कृति क्या है, संस्कृति और शिक्षा के बीच संबंध का वर्णन कीजिए। तो इस तरीके से टोटल 9 क्वेश्चन दिए गए होते हैं। 16 मार्क्स का हर एक क्वेश्चन होता है। जो फर्स्ट शॉर्ट नोट है वो भी उस 4 शॉर्ट नोट्स को मिलाकर 16 मार्क्स का आप लोगों का बनता है। तो इस तरीके से आप लोग अपने एग्जाम की तैयारी करेंगे, सारे क्वेश्चंस अच्छे से प्रिपेयर कीजिए। कोई भी डाउट होता है कमेंट बॉक्स में लिखकर आप लोग पूछ सकते हैं। जो बच्चे पर्सनल क्लासेस लेना चाहते हैं उनके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है, तो आप लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं उसके ज़रिए। और अपनी जो स्टडी है उसको आप अगर कोई और भी डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और आप अपनी स्टडी कंटिन्यू रखिए। एग्जाम के टाइम पे ही पढ़ना होता है, ऐसा नहीं होता है, पहले से प्रिपरेशन करके चलिए अपनी। और वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लगते हैं तो इनको लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ नॉलेज को ज़रूर बांटें। तो जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अभी के लिए thank you, धन्यवाद।